हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारे धर्म में साल भर सभी सुहागन महिलाओं को करवा चौथ व्रत का इंतजार रहता है। तो आज वीडियो में आपको साल 2022 में करवा चौथ का त्यौहार हम किस दिन मनाएंगे, इस दिन पूजा का शुभ शुभ समय कब होगा, करवा चौथ के दिन जो करवा चौथ की तिथि है वो कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी, चंद्रोदय का जो समय होता है वो बहुत ही महत्व रखता है। करवा चौथ के व्रत में चंद्रोदय करवा चौथ के दिन किस समय पर हो रहा है, जो करवा चौथ की कथा है और पूजा है उसके लिए सबसे शुभ मुहूर्त क्या होगा, इस दिन सुहागन महिलाओं को किस विशेष प्रकार से पूजा आराधना करनी चाहिए, पूजन सामग्री, पूजन विधि सभी जानकारियाँ इस वीडियो में प्राप्त होने जा रही हैं। तो संपूर्ण जानकारियों के लिए यह वीडियो अंत तक जरूर देखिए। प्रत्येक साल कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को सभी सुहागन महिलाएं करवा चौथ का व्रत धारण करती है। समय बदल गया है और अब कुंवारी कन्याएं भी सुहागन महिलाएं के साथ साथ इस व्रत को धारण करने लगी हैं। अच्छे वर की प्राप्ति के लिए वो इस व्रत को कर सकती हैं। करवा चौथ का व्रत विशेषकर दोस्तों अखंड सौभाग्य की प्राप्ति, पति की दीर्घायु के लिए धारण किया जाता है। और इस बार जो नया व्रत और कोई शुरू करना चाहता है वो भी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इस बार अधिक मास नहीं लग रहा है। साल 2023 में हम नया व्रत शुरू नहीं करेंगे। तो जिनकी भी शादी इस साल हुई है वो करवा चौथ का व्रत धारण करना चाहती हैं, वो इस साल व्रत शुरू कर सकती हैं। करवा चौथ का व्रत 13 अक्टूबर 2022 गुरुवार को रखा जाएगा। इस दिन सभी सुहागन महिलाएं, सभी लड़कियां भी करवा चौथ माता की पूजा आराधना करेंगी। शिव परिवार की इसमें विशेष पूजा पूजा आराधना की जाती है और चंद्रोदय के बाद इस व्रत को खोला जाता है। करवा चौथ की पूजा का जो शुभ मुहूर्त है वो आप नोट कर लें। शाम के पाँच बजकर चौवन मिनट से सात बजकर नौ मिनट तक, एक घंटा पंद्रह मिनट का ये शुभ मुहूर्त है। तो करवा चौथ जो पूजन होता है, जो कथा होती है, विधि विधान से करवा माता की शिव परिवार की जो पूजन अर्चन करती है महिलाएं, इसी शुभ समय में करेंगी। व्रत कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा ये भी बहुत महत्व रखता है। सूर्योदय से लेकर चंद्रोदय तक का ये व्रत होता है। तो सूर्योदय से चंद्रोदय तक जो समय है वो है सुबह छः बजकर बीस मिनट से रात के आठ बजकर नौ मिनट तक। आठ बजकर नौ मिनट तक आपको व्रत में रहना है, क्योंकि यही समय है दोस्तों करवा चौथ के दिन चंद्रोदय का। चंद्रोदय हो रहा है आठ बजकर नौ मिनट पर, तो इसी समय आप पहले से व्रत पूजन आपने कर लिया है। अब चंद्रमा को आप अर्घ देंगे। चंद्र दर्शन के साथ ही उसके बाद चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही आप पति पूजन करेंगे। पति के हाथों से ही इस व्रत को खोलेंगे। तो इस प्रकार से ये व्रत संपन्न होगा। करवा चौथ के व्रत में दोस्तों कुछ चीज़ें बहुत विशेष महत्व रखती हैं, वो भी आगे बताऊंगा।
उससे पहले मैं आपको पूजा विधि बताता हूँ। करवा चौथ के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान कर लेना चाहिए। उसके बाद जो भी मंदिर है आपके घर में उसकी साफ सफाई करके एक दीपक प्रज्वलित करें और जो भी देवी देवता है उनकी पूजा करें, आराधना करें, सूर्यदेव को अर्घ दें। उसके बाद निर्जला करवा चौथ के व्रत का आपको संकल्प लेना चाहिए। उसके बाद दोस्तों सुबह की ये पूजा हो गई। उसके बाद शाम के समय फिर से आपको स्नान जरूर करना है। फिर सोलह श्रृंगार आप कर लें और उसके बाद में जिस स्थान पर भी आप करवा चौथ का पूजन करने जा रही हैं वो सामूहिक होता है। ये आप अपने परिवार के सदस्य के साथ मिलकर आप अपने घर पर भी कर सकते हैं। सामूहिक पूजन में जहाँ पर सभी महिलाएं किसी मंदिर में या किसी के घर में एकत्रित होकर पूजन करती हैं, आप वहाँ पर भी जाकर कर सकते हैं। आपकी जो करवा चौथ की थाली होती है वो पहले से तैयार करके रखनी है और आप उस जगह पर जाकर के विधि विधान से पूजा करेंगी। घर पर आप कर रही हैं तो एक पाटा पर आपको करवा माता की फ़ोटो स्थापित करनी है, सिर्फ परिवार की फ़ोटो शामिल करनी है। कलश स्थापना के बाद में आपको विधि विधान से पूजा करना है। दोस्तों करवा चौथ के दिन करवा माता की पूजा होती है और साथ ही शिव परिवार की पूजा होती है। फ़ोटो मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आप चावल के आटे को घोलकर उसे दीवार पर करवा माता की तस्वीर बनाकर उसका पूजन भी कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको चांद तारे बना बनाने होंगे और जो फोटो में तमाम लोग हैं, अगर आप चाहे वो सभी बनाकर दीवार पर ही पूजन कर सकते हैं। उसके बाद में इसमें जो सबसे ज़रूरी होती है दोस्तों वो होती है टूटीदार करवा। जो करवा होता है वो टूटी लगी होती है और इस पूजन में हम करवा ही लेते हैं जिसमें टूटी होती है, क्योंकि उसी से चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है जो कि एक धार से दिया जाता है, इसलिए ये ज़रूरी है दोस्तों। तो आपको जो करवा की पूजा थाली लेनी है उसमें ये सारी चीज़ें रखनी होंगी। एक तो आप करवा रखेंगे, आपको छन्नी रखनी है, इसमें चंद्रमा दर्शन आप करेंगे, उसके बाद में अर्घ देंगे। पति को भी आप छन्नी देखकर ही उसका पूजन करके आपको व्रत को खोलना है। बाकी पूजा की सभी सामग्री होगी। करवा को आपको विशेष प्रकार से सजाना होता है। अगर आप मिट्टी का करवा ले रहे हैं तो उस पर भी आपको एक स्वास्तिक बनाएं, एक सतिया बनाएं और करवे पर रोली से तेरह टीके लगाएं और उसके बाद में तेरह गेहूं के दाने, जब आप कथा सुने घर में जब आप पूजन करेंगे तो गेहूं के तेरह दाने हाथ में लेकर के आपको कथा सुननी है। कथा के बाद जो गेहूं के दाने होते हैं आप इसे उसी वक्त लोटे में डाल सकते हैं, आप इसे रख सकते हैं। लेकिन जब आप चंद्रमा को अर्घ देंगे तो अर्घ के जो करवा है टूटीदार, उसमें आपको ये तेरह दाने गेहूं के डाल देने हैं।
और उसी जल से आपको चंद्रदेव को अर्घ देना है। करवा माता को शिव परिवार को भोग में बाजार से भी खरीदकर फल मिठाइयों का भोग भी आप इस दिन लगा सकते हैं। चंद्रदेव के पूजन के लिए आपको करवा में कई लोग जल भर कर के रखते हैं और कई लोग गेहूं को भरते हैं, अनाज भरते हैं, कई लोग सूखे मेवे भरते हैं। तो आपको ऐसे में एक कलश अलग से भी रखना होगा जिससे आप चंद्रदेव का दर्शन करेंगे और उसके बाद उन्हें अर्घ देंगे। आमतौर पर जो करवा होता है उसमें लोग जल भर करके कर करके ही रखते हैं और उसी जल से चंद्रमा को अर्घ देते हैं, जैसे कि कथा में वर्णित है। इसी प्रकार से आपको विधि विधान से चंद्रदेव की पूजा करनी है और उसके बाद पति पूजन करना है। फिर पति पूजन के बाद पति के हाथों से जल ग्रहण करके उसके लिए भी अलग से पात्र रखेंगे। जल ग्रहण करके आप वहीं पर व्रत खोल सकते हैं। तो संपूर्ण जानकारियाँ यही है दोस्तों। करवा चौथ की व्रत कथा होती है। पूजन के बाद आप विधि विधान से कथा सुने। सामूहिक रूप से आप कथा सुन रहे हैं तो आप वहाँ पर कोई भी एक व्यक्ति कह रहा है सुन सकते हैं। अगर आप अपने घर पर ही कह रहे हैं तो कथा खुद से कहें। करवा के व्रत में करवा फेरने का विधान है। तो अगर आप सामूहिक रूप से करवा चौथ का व्रत करने जा रहे हैं किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर बहुत सारी महिलाएं एकत्रित होती हैं तो आपको करवा फेरने में सुविधा होगी। अगर आप अकेले कर रही हैं करवा चौथ का व्रत तो एक माता के लिए भी करवा रखें और खुद से दोनों करवा, मतलब एक माता पार्वती का करवा और एक आपका करवा, इसके बीच में करवा फेर कर के आप माता से करवा बदल लें। तो इस प्रकार से आप अगर घर पर कर रहे हैं तो करवा फेरने का जो काम है वो भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और हाँ फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching my video.